नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने हंगरी स्पिरिट्स चैनल में तो आज बात करूंगी मैं आपके साथ थी इडियर्स ऑफ दा हाउस यानिकि बिग बॉस मराथी सीजन 2 के अंदर कल के एपिसोड में नॉमिनिशन टास्क में कौन थी इडियर्स ए रहें थैंक यू सो मच सब्सक्राइब चानल बाई क्लिकिंग इस अप्सक्राइब बटन क्लिक ते बेल बाटन एंजोई दिलियर्स अप्लोट्स फ्रमार चानल नॉमिनिशन का टास्क होता है घर के अंदर कल और उसमें तीन लोग ऐसे निकलते हैं जिनको हम कह सकते हैं कि इन्होंने बहुत बड़ी बेवकुफी की है नॉमिनिशन के इस टास्क के अंदर तो वो तीन कौन है और क्या है उनकी बेवकुफी उनी थ्री इडियर्स की बात करते हैं सबसे पहले मैं बात करूंगे वेशाली की वेशाली जिसकों की बहुत जादा समझदार प्लियर माना जा रहा है बहुत ज़ादा ऐसा player माना जा रहा है कि जो पीछे बैट के pack seat लेके आगे नहीं खेल के भी आगे खेलती है यानि कि खिलाती है लोगों को सिखाती है पढ़ाती है और अपनी game को on रखती है वो खिलारी कल की nomination में गलती कर जाता है वो गलती क्या थी शिवानी को nominate करना भी है तो शिवानी नॉमिनेट नहीं होगी तो एक तरह से उसनी अपनी जो वोट थी एक जो nomination थी वो कुमे में डाल दी यानि कि बिलकुल बेकारगर्दी उसके जगद किसी और को अगर वोट करती तो वो definitely nominate हो जाता तो यह जो चीज उसने की है वो मुझे लगता है गलत की है क्योंकि उसको शिवानी की और अपनी vote waste नहीं करनी चाहिए थी तो यह तो एक होगी वेशाली दूसरी मैं बात करूँ ही नेहा की नेहा ने की हिना को वोट तो नेहा को वोट करके नेहा ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया बिल्कुल भी समझदानी वाला decision नहीं लिया क्योंकि हीना के साथ चाहिए उसकी नहीं बनती है मगर ultimate नेहा जो है उसके अंदर की खुंदस थी जो उसने हिना को नॉमिनेट करके साबित की यह चीज़ उसने साबित की तो दूसरी है नेहा तीसरी में बात करूंगी खुद हीना की हीना ने क्या कि हीना ने भी नेहा वाली गलती कि उसने नेहा को नॉमिनेट किया ना सिर्फ नेहा को किया साथ में किशोरी ताई को भी नॉमिनेट कर दिया, किशोरी ताई जिनको वह बहुत प्यार करती है, जिनके साथ रहती है जिनके साथ वह सब जो emotional moments होते हैं वो उसे उनके साथ बिताय है, तो कही नगे हैं लगता था किशोरी और हिना की आपस में कुछ बन रहा है कुछ मितता हो रही है मगर कल उसने हिना ये करके ये साबित कर दिया कि उसने किशोरी के साथ कोई मितता नहीं है वो किशोरी को जैसे बाकी लोग समझते हैं ये भी वैसा ही उनके बारे में सोचती हैं तो दोस्तों ये है तीन oppress कलके Nomination Tomane आपको क्या लगता है कि क्या मैं कहीं पर गलत बोल रही हो तो comment section में comment करके बताइए और बने रहे हमारे channel hungry spirits के साथ Thank you so much